स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से Hindi_Prabhat के यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग रामधारी सिंह दिनकर के संपूर्ण काव्य का अध्ययन करेंगे। देखिए, क्रम से एकदम संपूर्ण रचनाओं का अध्ययन हम आपको करा रहे हैं। प्रणभंग, रेणुका, रसवंती, हुंकार, प्रतीक्षा, द्वंद्व गीत, संचयिता, कुरुक्षेत्र, उर्वशी, इतिहास के आंसू का संगीत, सूरज का ब्याह तो होगा ही, मिर्च का मजा तो आने दो, नील कुसुम या नील के पत्ते, धूप छां तो जाने दो, बापू के आत्मा की आंखें, मृत्यु तिलक लगाने दो, कोयल कवित्व सुनाएगी, सीपी को शंख बजाने दो, हारे को हरिनाम है, बस लोकप्रिय बन जाने दो, बारदौली विजय संदेश, कवि को दिल्ली आने दो। देखिए, यह इनके कुल उनतालीस काव्य हैं, जिसमें हमने इसमें कुल पैंतीस काव्य का अध्ययन कराया है और चार काव्य इसमें और भी हैं, उनको ध्यान से सुन लीजिएगा, इसमें बैठ नहीं पाया इसलिए मैं उसे अलग से आप लोगों को बता दे रहा हूँ। जिसमें उनका एक काव्य है सामधेनी, दूसरा है चक्रवाल, तीसरा है कविश्री, जिसको इसमें हमने संदेश कवि लगाया है तो उसको कविश्री जानिएगा, और एक है दिनकर के गीत। तो ये चार और पहले क्रम से एकदम जान लेंगे कि कौन कौन सी रचनाएं हैं। तो प्रणभंग एक रचना है, रेणुका दूसरा है, रसवंती, हुंकार और प्रतीक्षा से जानेंगे कि परशुराम की प्रतीक्षा, द्वंद्व गीत एक अलग है, संचयिता अलग है, कुरुक्षेत्र अलग है, उर्वशी जिसे उन्हें उन्नीस सौ बहत्तर में यानी उर्वशी रचना पर रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्नीस सौ बहत्तर में मिला। इतिहास के आंसू है और सूरज का ब्याह, मिर्च का मजा, नील कुसुम, नील नीम के पत्ते, धूप और छां, बापू, आत्मा की आंखें, मृत्यु तिलक, कोयल कवित्त, सीपी और शंख, हारे को हरिनाम, रामधार लोकप्रिय कवि रामधारी सिंह, लोकप्रिय बन जाने दो मतलब लोकप्रिय कवि रामधारी सिंह, एक रचना उनकी है। बारदौली विजय संदेश, बारदौली विजय संदेश, कवि स्त्री, कवि से तात्पर्य कवि स्त्री और दिल्ली, ये इतने उनके काव्य जिसका हमने और बताया, एक उनका सामधेनी, चक्रवाल और दिनकर के गीत, यह तीन और बढ़ जा रहा है, यानी कुल उनतालीस रचनाएं आपके सामने दिखाई दे रहा है। जिसमें अगर ये पूछा जाए कि रामधारी सिंह दिनकर का प्रथम काव्य कौन सा है तो याद रखिएगा बारदौली विजय। अगर पूछा जाए, कभी-कभी पूछा जाता है कि रामधारी सिंह दिनकर को किस काव्य पर, माने किस रचना पर, काव्य नहीं, किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, तो उनकी गद्य रचना है जो संस्कृति के चार अध्याय, संस्कृति के चार अध्याय, उस पर उन्हें साहित्य साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ उनसठ में और उर्वशी पर उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ बहत्तर में। इस प्रकार यह उनका काव्य है, कुछ उनके निबंध भी हैं और उनकी गद्य रचनाएं हैं। तो अभी हमने काव्य का चर्चा किया, आगे हम निबंध की चर्चा अलग करेंगे। फिर उनका जो गद्य है, गद्य पर हम सबका ट्रिक बनाए हुए हैं, तो एक एक ठो आप देखते रहिए। अगर आप लोग प्रतिदिन अध्ययन करना चाहते हैं तो प्रतिदिन हम 10 बजे Hindi Prabhat टेलीग्राम चैनल पर जो क्विज चलता है, ऑनलाइन क्विज चलता है, उसमें सम्मिलित होइए। और अगर आप लोग पहली बार हमारे इन रचनाओं को अध्ययन कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। बस इतना ही, आगे अगले कवि की रचनाओं के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए सभी लोगों को धन्यवाद।